हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने एजुकेशनल चैनल NTSE Tohana पे, जहां पे हम आपको NTSE की प्रिपरेशन करवा रहे हैं और मैं आपको करवा रहा हूं MAT का पोर्शन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नेक्स्ट टॉपिक। तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो लास्ट टॉपिक है, इस MAT के पोर्शन का लास्ट टॉपिक है जो सिलेबस में है, और बाकी सारे हम कर चुके हैं। उनके क्वेश्चंस भी मैं जितने भी पॉसिबल हुए मैंने कोशिश की है कि आपको प्रैक्टिस करने के लिए साथ के साथ होमवर्क भी दिया है पीडीएफ फाइल के रूप में, तो आप वो भी ज़रूर ट्राई किए होंगे, ज़रूर आपने, उम्मीद करता हूँ। तो आज हम करते हैं नेक्स्ट लास्ट टॉपिक, और उस टॉपिक का नाम है घन, घनाभ और पासा। पासा का मतलब आप क्या समझेंगे, घन, घनाभ और पासा क्या होता है? तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको घन के बारे में बता दूं सबसे पहले तो घन कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो इस बारे में जानते भी होंगे घन क्या होता है। CUBE जिसको आप अंग्रेजी बोलते हैं CUBE, ठीक है, इस टाइप का होता है घन, ठीक है। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो घन कैसा होता है। स्टूडेंट्स, ये है आपका घन, इसको हम घन बोलते हैं। इसकी देखें तो ये आपने देखा भी होगा, कई बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने देखा हुआ है इसको। ये होता है आपका घन, ठीक है। इसकी जो आकृति है वो आपको सामने मैंने बोर्ड पे बना दी है, देख सकते हैं। ये आकृति ऐसे बनती है। तो ये आकृति जो है इसमें आप देखें ध्यान से, कोई भी घन होता है, CUBE होता है, इस तरह से खेलने के लिए होता है, गेम होता है, पजल होता है ये। इसमें आप किसी भी स्टेशनरी की शॉप से ले सकते हैं और वो आपको बता देगा। इससे दिमाग की भी एक्सरसाइज अच्छी होती है कि आपको क्या करना होता है। इसमें आपको एक कलर के एक साइड सारे लेके आना, जैसे आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर आपको नज़र आ रहा है यहाँ से, तो ये देखिए येलो कलर है ना, ये ब्लू कलर यहाँ पर आपको एक नज़र आ रहा है, ये रहा, ठीक है, ये ब्लू कलर है, आप देख सकते हैं ये रहा। तो आपको ये ब्लू कलर जो है वो इसको घुमा के देखिए किसी भी साइड घूम सकता है, ऐसे भी घूम सकता है, ऐसे किसी तरह भी आप घुमाना चाहें घूम सकता है ये, ठीक है। किसी भी साइड से घुमा दें तो घूमेगा आराम से, देखिए ये देखिए, ठीक है। तो आप किसी साइड घुमा सकते हैं। तो घुमा घुमा के आपको इस तरह से करना है कि ये जो सारे कलर, अब आप देखें टोटल कलर कितने हैं इसमें, तो देखेंगे साइड कितनी है, पहले ये पता कीजिए ज़रा कितनी साइड है इसके अंदर आपको नज़र आ रही है, कितनी साइड है, तो आपको पता लगेगा छः साइड है, दिख रही होंगी। देखिए जो मेरी साइड वाली, एक तो ये साइड होगी, दो तीन चार, समझ गए ना, आगे पीछे ऊपर और साइड दाएं बाएं, ठीक है ना, समझ गए होंगे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ समझ सकते हैं, और एक ऊपर और एक नीचे। तो जो छः साइड इसकी होती हैं, तो छः साइड इसमें आपको नज़र आएंगी। आप एक कमरे से एग्जांपल ले सकते हैं। कमरा जो होता है नॉर्मली CUBE या CUBOID होता है, घन या घनाभ होता है। अगर लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सेम है तो वो घन बन जाता है, और लंबाई चौड़ाई ऊंचाई अलग अलग है तो वो घनाभ बन जाता है, CUBOID बन जाता है। बस सिंपल सी बात यही है। तो आप देखेंगे इसमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों समान है, आपको नज़र आ रहा होगा, देख सकते हैं। तो इसमें देखेंगे आप लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई जो है वो तीनों समान है। तो स्टूडेंट्स, इसमें जो आपके सामने नज़र आ रहा है घन, इसमें आप देखेंगे कि लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई सेम है। ये देखिए लंबाई चौड़ाई ऊंचाई आप देख सकते हैं। ये देखिए नीचे होते हैं, लंबाई और चौड़ाई नीचे होती है, आधार को बोलते हैं। जैसे फर्श की क्षेत्रफल अगर आप करते हैं, एरिया ऑफ फ्लोर की बात करें तो लंबाई चौड़ाई तो नीचे होती है, लंबाई और चौड़ाई वो समान है, देख सकते हैं नीचे का हिस्सा ये था मान लीजिए, तो ये नीचे की साइड है, तो ये हिस्सा मैं सामने दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखेंगे इसकी लंबाई चौड़ाई समान है, ये हिस्सा नीचे कर दिया। अब ये जो है ये क्या है, ऊंचाई, तो ऊंचाई चारों तरफ से देख सकते हैं समान है ऊपर तक भी, तो ये वैल्यू क्या हो गई, इसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई समान है, तो ये क्या है, एक घन है, इसको घन बोलते हैं। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इनके कुछ मेन पॉइंट्स के ऊपर। तो स्टूडेंट्स ये आपके सामने घन था, तो इसको मैं बताना चाहूँगा आप इसके बारे में, इसकी टोटल इसकी कॉन्फ़िगरेशन पता करने के लिए कि क्या-क्या बातें हैं इसके बारे में। तो वो क्या है, पहला जो पॉइंट है वो है इसकी छः फलक होते हैं, यानी कि साइड होते हैं। आप देख सकते हैं, मैं दिखा दिया था आगे पीछे, जैसे देखिए चार साइड तो ये होती है, चार साइड वाले हैं ना, और दो ऊपर और नीचे मिला के दो ये हो जाते हैं, तो छः हो जाते हैं। तो इसके छः साइड्स होती है, छः फलक होते हैं, हिंदी में फलक कहते हैं, अंग्रेजी में इसको साइड्स कहते हैं। तो आप देखेंगे एक दो तीन चार, चार तो इधर उधर हो गई साइड वाली, चार दीवारी वाली, और एक ऊपर और एक नीचे, यानी कि छः हो जाते हैं टोटल। तो छः तो इसकी साइड होती है, पहली बात ये हो चुकी है। दूसरा है किनारे, किनारे कितने हैं तो इसके बारह किनारे, एजिस, अंग्रेजी में एजिस बोलते हैं। क्या होते हैं किनारे, देखिए ज़रा इस फिगर से आपको शायद समझ में ना आए तो मैं इससे समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए किनारे क्या होते हैं, देखिए ये किनारे होते हैं, ये ये देखिए ये किनारे हैं, ये आपके चार किनारे ऊपर हैं, देख सकते हैं चार किनारे, ठीक है, चार किनारे ऊपर हैं, ये देखिए, ठीक है, ये चार किनारे, यही चार किनारे जो है वो नीचे की तरफ थे, तो चार और चार आठ किनारे तो ये हो गए। अब देखिए एक किनारा ये भी है नौ, एक किनारा ये है दस, एक किनारा ये है ग्यारह और एक किनारा ये है बारह। तो टोटल मिला के इसके किनारे जो होंगे, एजिस जो होंगे वो होंगे बारह एजिस, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये था। तीसरा जो पॉइंट है वो है आठ इसके कोने होते हैं, कॉर्नर होते हैं। आप देख सकते हैं CUBE आपके सामने है, तो आठ कोने कैसे है, देखिए एक दो तीन चार, चार कोने ऊपर है, चार कॉर्नर ऊपर है और चार ही कॉर्नर नीचे हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। तो चार कोने ऊपर चार कोने नीचे, किसी साइड से घुमा लीजिए आप देख सकते हैं तो वो सेम ही मिलेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं जो मैं आपको लिख रहा हूँ वो चाहे आप किसी साइड से इसको CUBE को पकड़िए वो बात एक ही है, ठीक है। तो ये तीन मेन पॉइंट इसके बारे में आपको पता होने चाहिए। तो स्टूडेंट्स चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, देखिए ये है कुछ फॉर्मूले जो आपको याद रखने हैं। इन फॉर्मूलों में एक एन का यूज़ हुआ है। एन क्या है पहले वो समझ लीजिए। एन होते हैं किनारों की लंबाई कह लीजिए, चौड़ाई कह लीजिए, ऊंचाई कह लीजिए। यहाँ पर हम जो किनारे हैं वो जो यूनिट्स दे रखी होंगी, इकाई दी होगी, वो एक सेंटीमीटर या एक कुछ भी यूनिट मान के चलेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको कहा जाए, जैसे ये आपके सामने है या फिर मेरे हाथ में ये जो आपको मैंने दिखाया था, इसमें आप देखेंगे तो तीन हिस्से बने हुए हैं हर साइड से, आप देख सकते हैं। देखिए एक दो तीन दिख रहा है ना आपको, और यहाँ से एक दो तीन, और अगर आप बात करें इधर की तो इधर भी देखेंगे एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन। तो चाहे आप लंबाई कीजिए, चाहे चौड़ाई कीजिए, चाहे ऊंचाई कीजिए, सब में देखिए तीन तीन से मिलके बना हुआ है, यानी कि तीन यूनिट, तीन इकाई कह सकते हैं इसकी, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई कह सकते हो। तो एन यहाँ पर इसी को ही शो करता है, एन यहाँ पे इसका मतलब ये है, एन का मतलब। अब ये जरूरी नहीं है कि चार तीन ही होंगे, चार भी हो सकते हैं, पाँच भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम चलते हैं इसके बारे में। देखिए पहला पॉइंट क्या बनता है इसके अकॉर्डिंग, एन मैंने बता दिया है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई कह सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखें एक दो तीन हिस्से ऊपर, तीन हिस्से नीचे, तीन हिस्से साइड में, तो हर जगह तीन तीन हिस्से बने हुए, ऐसे चार भी बन सकते हैं, पाँच भी बन सकते हैं, दो भी बन सकते हैं, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
बात देखनी है आपको एन क्या है यहाँ पर, तो इसमें मेरे पास जो CUBE है उसमें भी एन थ्री तीन है, जो मैंने बनाया है उसमें भी एन तीन ही है। अब मैं आपको कुछ बताने वाला हूँ, देखिए क्या है इसका मतलब। एक है, पहला पॉइंट है रंगहीन फलक वाले घनों की संख्या। अब देखिए अगर मैं कहूँ ये कितने घनों से मिलके बना है, ये जो घन आपको नज़र आ रहा है ये छोटे-छोटे घनों से मिलके बना। देखिए ध्यान से, ये हिस्सा आप अगर अलग करें, ये छोटा सा हिस्सा, नीचे वाला हिस्सा, कोई भी हिस्सा, जैसे ये हिस्सा अलग कर लीजिए तो ये घन है, हर एक हिस्सा एक घन है। देखिए ध्यान से, आपको ये हिस्सा आपको अलग से एक घन नज़र आएगा, ठीक है। तो आप देखेंगे टोटल कितने घन बने हुए हैं वो आप उस हिसाब से देख सकते हैं। बहुत सारे छोटे-छोटे घन बने हुए हैं ना, है ना। तो आपको इसके बारे में पूछा गया है कि ऐसे कितने घन हैं, तो इन जो छोटे-छोटे घन आपको कितने नजर आए, देखिए नीचे की तरफ देखें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ घन ये हैं एक लाइन में, फिर अगली लाइन में फिर से नौ घन है, फिर अगली लाइन में फिर से नौ घन है, तो नौ तिया सत्ताईस। तो इसमें टोटल घनों की संख्या है सत्ताईस, छोटे-छोटे, ठीक है। इन्हीं की बात की गई है कि कितने ऐसे कौन से घन, कितने प्रकार के घन कौन से होंगे, इसकी बात की गई। सत्ताईस घनों में से बात की गई है। तब की बात है सत्ताईस, जब यहाँ पे इसमें जो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीन है, ध्यान रखिएगा तीन ये इकाई है। तो पहला पॉइंट है रंगहीन फलक वाले घनों की संख्या, इसका सूत्र आपको याद रखना है एन माइनस टू की पावर में थ्री। एन का यहाँ पे मतलब फिर से बता चुका हूँ एक दो तीन, तो एन का मान यहाँ पे तीन रखा जाएगा। तो तीन मान माइनस दो करेंगे तो कितना आएगा एक, एक की पावर तीन करेंगे तो एक गुणा एक गुणा एक यानी कि एक ही आएगा। अब पता करें कि रंगहीन फलक कौन सा होगा। अब देखिए ये मान लीजिए ये पूरा का पूरा जो सतह है, फलक है, ये वाली, ये जो साइड है, ये मान लीजिए पूरी ब्लू है, ये नीचे येलो ऐसे घुमा दिया था मैंने, तो यहाँ पे मान लीजिए ये भी ब्लू ही है, तो इस टोटल पूरा ब्लू एक कलर हो गया, ठीक है, समझ गए ना। तो इस तरह से है ये, तो ये हिस्सा आपको नज़र आ रहा होगा। तो अब आप बात आ रही है रंगहीन फलक वाले घनों की संख्या, तो ऐसे कितने फलक हैं जो रंगहीन है, यानी कि रंगहीन है जिसकी सारी फलक, ठीक है, कितने ऐसे घन हैं जिनके जो सारे फलक हैं वो रंगहीन हैं। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे देखिए, इसकी मैं एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए एक दो तीन ऊपर वाला, तो तीन फलक इसके रंगीन है, रंगीन, रंगीन कह रहा हूँ, कलरफुल कह रहा हूँ। और कलरहीन क्या होता है, रंगहीन क्या होता है, कलरलेस, विदाउट कलर, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ जैसे तीन कलर इसके जो तीन साइड है, तीन किनारे हैं, तीन फलक हैं, वो रंगीन हैं, समझ स्टूडेंट्स। यहाँ पे आप देखेंगे कि हर कोना, देखिए ये कोने वाला जो भी फलक है, ये कोने वाला जो घन है, इसके तीन हिस्से कलर, कलर वाले हैं, यानी कि रंगीन है, ठीक है। ये कोना देखिए, ये कोना देख लो, ये कोना देख लो, यानी कि कोई भी आप कोना उठा लीजिए, कोना देखेंगे तो तीन कलर का मिलेगा। कोना जो होगा उसके देखेंगे तीन कलर मिलेंगे, देखिए तीन कलर मिलेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, जो इसके बचे हुए तीन कलर है, तीन साइड है, क्योंकि छः साइड होती है हर एक घन में, हर घन में छः साइड होती है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। तो इस छोटे घन में भी कितनी साइड है, छः साइड है, छः फलक हैं, छोटे घन की बात कर रहा हूँ। तो इसमें तीन कलर कैसे हैं, तीन जो साइड है वो कैसी है, कलरफुल, कलर वाली है, रंगीन है। तो इसका मतलब क्या निकला, जो अंदर की साइड है, जो छुपी हुई है, जो अंदर की तरफ है, जो, जो दिख नहीं रही है हमें, वो कैसी होंगी, कलरलेस, यानी कि रंगहीन, ठीक है। तो इसमें देखें तो कितने रंगहीन हैं, तीन तो कलर वाले हैं, तीन कलरलेस है, तीन रंगीन है और तीन रंगहीन है, समझ गए, हर कोने पे, क्लियर। अब बात करते हैं दो कोने वाले, देखिए दो फलक, दो रंगीन फलक वाले, देखिए बीच वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा देख सकते हैं, ये वाला, ठीक है, नज़र आ रहा है आपको ये वाला, ये देखिए इसका एक फलक यहाँ से दिख रहा है, ये हिस्सा देखिए, और एक फलक यहाँ दिख रहा है इस साइड, देखिए एक ग्रीन कलर दिख रहा है, एक ऑरेंज कलर दिख रहा है आपको, ये वाला बीच वाला कह रहा हूँ। इसके आप फलक देखें कितने कलर वाले हैं, दो कलर वाले हैं। जो हमें दिख रहा है वही तो कलर है, बाकी तो कलरलेस बोला जाएगा, जो हमें नहीं दिख रहा है वो कलरलेस है, क्योंकि जो चिपकाया गया है कलर वो बाहर की तरफ चिपकाएगा जो हमें दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे एक और दो, दो कलर वाले हैं। तो जो बीच वाला जो भी है, कोने के बीच वाला, जैसे किनारे के बीच वाला जो भी है, जैसे यहाँ पे हो, चाहे यहाँ पे हो, चाहे वो यहाँ पे हो, चाहे वो यहाँ पे हो, चाहे यहाँ पे हो, मतलब हर जगह जितने भी हैं, तो ये कौन से वो हैं फलक, ये वो फलक है जो दो कलर वाले फलक है, ठीक है। दो कलर जिनमें दो कलर हैं, दो फलक कलरफुल है, रंगीन है, तो ऐसे घनों की संख्या कितनी है ये बताना, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए बीच वाला जो है, बीच वाला बिल्कुल बीच में सेंटर में, देखिए इसमें दिखाने की कोशिश करें, तीन, तीन नंबर आप ध्यान से देखिए, ये जो होगा तीन नंबर पे देखिए, मान लीजिए ये वाला पॉइंट है, इससे समझ लीजिए तीन, बीच वाला ये वाला तीन है, ठीक है, ये वाला तीन नंबर पे इस जगह पे। तो ये अगर देखें तो इसके इस घन की बात करें, इस घन की, बीच वाले घन की, तो इसका कितने साइड पे कलर है, तो आप कहेंगे एक साइड पे कलर है, ठीक है, इसके एक साइड पे कलर है, कौन सा, जो हमें दिख रहा है। बाकी हिस्सा इसको आपको कोई नहीं दिखेगा, इसका इस, इस घन का कोई भी हिस्सा हमें नहीं दिख रहा है, सिर्फ सामने वाला फ्रंट दिख रहा है बस। तो इसलिए इसमें एक जो फलक है वो कलर वाला है, रंगीन कलर का है, ठीक है, रंगीन है कलर है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक रंगीन। तो हमने क्या देखा, हमने देखा जो कोने वाले हैं वो तीन कलर वाले हैं, तीन रंगीन, तीन फलक जिसके रंगीन है। बीच वाले जो हर किनारे के बीच में है, चाहे वो कोई भी ऊपर हो, चाहे नीचे हो, चाहे दाएँ हो, चाहे बाएँ हो, वो सारे दो कलर वाले हैं। और जो बीच में है, सेंटर में है, हर घन के सेंटर में जो है, चाहे वो ऊपर हो, चाहे नीचे हो, चाहे दाएँ हो, चाहे बाएँ हो, उसके अंदर एक बीच बिल्कुल सेंटर वाला जो होता है वो एक जो फलक होता है, एक साइड जो होती है वो कलर वाली होती है, ठीक है। और अब एक बात बच गई इसमें, और वो पॉइंट है पहला, रंगहीन फलक। अब देखिए इनको देखते हुए आप एक बात समझने की कोशिश कीजिए, ऐसा कौन सा घन है इसमें जो कलरलेस है, जिसके अंदर रंग है ही नहीं। तो आप देखेंगे इसमें आपको तीन नीचे है, और यानी कि तीन और तीन ये हो गया टोटल कितना हो गया था, नौ, नौ इस साइड थे, नौ बीच में थे, नौ इस साइड थे, टोटल सत्ताईस थे। सत्ताईस घनों में से कितने घन ऐसे हैं जिनके एक भी कल, फलक पे, एक भी किनारे, एक भी साइड पे कलर नहीं होगा? तो आपको नज़र आएगा बिल्कुल एक ऐसा है। कहाँ है? जो हमें बिल्कुल सेंटर में, जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है, जो हम नहीं देख पा रहे हैं। मैं आपको दिखा भी नहीं सकता कि उसके लिए इसको खोलना पड़ेगा, तो वो मैं दिखा नहीं सकता। तो बिल्कुल सेंटर में जो है उसका जो चार, उसके जो छः साइड है, छः किनारे हैं, वो हमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है उसका, वो बिल्कुल छुपा हुआ है, चारों तरफ से घिरा हुआ है उन सबसे। तो देखेंगे आप बीच वाला जो कहते हैं घन है वो हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है, बाकी 26 घन हमें नज़र आएंगे। एक घन हमारे बीच में जो है कोई ना कोई किनारा हमें नज़र ज़रूर आएगा 26 घनों में से, लेकिन एक घन ऐसा है जो बिल्कुल सेंटर में है जिसका हमें कोई भी किनारा नज़र नहीं आ रहा है। वो कौन सा है? जिसपे एक भी साइड कलर्ड नहीं है, रंगहीन फलक वाला है, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने एक नोटेशन यूज़ की है, देखिए इसको, इस चीज़ को समझाने के लिए कि यहाँ पे मैंने एक लिखा है, यहाँ पर देख सकते हैं ये वो हैं जहाँ पे दो कलर वाले हैं, मैं आपको समझा चुका हर किनारे के बीच में था दो कलर वाले। अब यहाँ पे जो दो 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 लिखा है मैंने, देखिए दो यहाँ, दो यहाँ, दो यहाँ, दो हर जगह लिखा है मैंने, दो वो समझाने के लिए है लिया है मैंने जहाँ पर तीन फलक कलर वाले थे, जिसमें तीन फलक जो है, तीन साइड जो है वो कलर वाली थी, तो वो कितने थे, दो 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 वाले। दो नंबर से मैंने समझाया है, दो नंबर लिखा उस जगह पे जहाँ पे तीन फलक कलर है, ठीक है। और जो तीन नंबर जो मैंने लिखा है, तीन फलक, तीन नंबर कहाँ लिखा है, जहाँ पे सिर्फ एक फलक कलर वाला है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, एक जहाँ पे नंबर लिखा है वो वो है जिसके दो रंगीन फलक है, ठीक है, दो रंगीन फलक है, वो एक नंबर मैंने यूज़ किया है। दो नंबर मैंने यूज़ किया है जिसके तीन रंगीन फलक हैं, और तीन नंबर मैंने यूज़ किया है जिसका एक रंगीन फलक है, ठीक है। तो एक दो तीन जो है ये इसके हिसाब से, ताकि आपको दिखने में आसानी हो जाए कि समझने में। अब मैं इसको समझाने की कोशिश करता हूँ इस फिगर से, देखिए कैसे। अब रंगहीन फलक वाले घनों की संख्या कितनी होगी, एक होगी। अभी मैं समझाया है, बीच में एक ऐसा घन है जो हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा, बिल्कुल बीच में है वो फिलहाल इसमें, क्योंकि जिसमें साइड कितनी है, तीन इकाई है। देखिए एक दो तीन, ठीक है। तो यहाँ पर रख दीजिए तीन, तीन माइनस दो एक, एक की घात तीन करेंगे तो एक ही आएगा। तो यानी कि एक रंगहीन, रंगहीन फलक वाला, रंगहीन फलक मतलब जिसके रंग एक भी कलर पे, एक भी साइड पे कलर नहीं है, वो बिल्कुल छुपा हुआ है, कोई कलर नहीं है, वो सिर्फ एक है, ठीक है। तो ये हो गया पहला। अगर मान लीजिए इसमें चार साइड होती, चार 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 होते, चार लंबाई, चार चौड़ाई, चार ऊंचाई, चार चार ये घन होते एक साइड में, तो होता चार माइनस दो दो, दो की पावर तीन आठ। तो आठ ऐसे घन बन जाते जिनके अंदर आपके पास कोई भी कलर जो है, कोई भी साइड जो है कलरफुल नहीं मिलती, आठ हो जाते, ठीक है। तो इस तरह से सूत्र बनता है मेनली, तो सूत्र आपको समझना है, ठीक है। फिलहाल हम जनरली हमारे पास तीन वाला ही केस दिया जाता है, इसलिए मैं तीन वाला ही समझा रहा हूँ। तो तीन वाले में यहाँ पे एक बन जाएगा रंगहीन फल, जो बिल्कुल बिल्कुल रंगहीन फलक वाला घन बनता है। फिर आता है एक रंगीन फलक वाले घनों की संख्या, मैं बता चुका, एक रंगीन देख सकते हैं, देखिए तीन ये रहा रंगीन, एक रंगीन, एक एक ये रहा, तो आप देखेंगे तीन तो आपको नजर आ रही है। तो कितने किनारे होते हैं, छः किनारे होते हैं ना, टोटल छः किनारे होते हैं, तो छः आपके पास एक कलर वाले हो जाएंगे। तो एक रंगीन कलर वाले कितने हो जाएंगे, देखिए एन कितना है यहाँ पर, तीन है, तो तीन माइनस दो कितना होता है, एक, एक की घात दो करते हैं तो एक आता है, छः गुना एक क्या आएगा, छः आएगा। तो यानी कि एक रंगीन फलक वाला, देखिए एक रंगीन फलक वाला एक ये था, एक ये था, एक ये था, तीन तो हमारे सामने नजर आ रहे हैं, लेकिन तीन हमें दिख नहीं रहे हैं, जो दिख नहीं रहे हैं वो भी तो वही होंगे साइड वाले तीन, ठीक है। तो टोटल हो गए छः, तो इसमें हो जाएगा छः। तो सूत्र आपके सामने है, छः गुना में एन माइनस दो की पावर दो, ठीक है। स्टूडेंट्स अब बात करते हैं दो क-, दो रंगीन कलर वाले, अ, दो रंगीन फलक वाले का, जो घनों की संख्या कितनी है। तो दो रंगीन वाले मैंने बता दिया, जैसे दो रंगीन वाले कौन सा मैंने यूज़ किया है, नंबर एक, ठीक है। एक देखिए कहाँ कहाँ लिखा हुआ, देखिए एक यहाँ पर एक जोड़ा दो, समझ लीजिए दो रंगीन कल फलक हैं जिस, अ, CUBE के, जिस घन के, ठीक है। तो आप देखेंगे एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, तीन तो आपके सामने नज़र आ रहे होंगे। अब देखिए पीछे एक आपको नज़र आएगा पीछे की तरफ। देखिए हर किनारे पे मैंने ये जो यूज़ किया है, हर साइड पे एक, अ, पर्टिकुलर नंबर नोट किया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। एक जो है वो क्या दिखाता है, जिसको, जिसके दो कलर, जो दो साइड कलर है, जिस CUBE के दो साइड कलर है वो एक नंबर से डिनोट किया गया है। दो नंबर उसके लिए यूज़ किया है मैंने जहाँ पे तीन, अ, स-, स-, साइड जो है, तीन किनारे जो है, तीन फलक जो है वो क्या ऐसे हैं, कलर वाले हैं। और तीन नंबर मैंने किसके लिए यूज़ किया, जिसका एक फलक कलर वाला है, ठीक है, एक रंगीन फलक है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं, जैसे यहाँ पे एक की, जैसे दो रंगीन वाले की बात कर रहे हैं, तो देखिए एक, दो और ये तीन, तीन तो सामने नज़र आ रहे हैं। अब देखिए एक यहाँ है और जो पिछले वाला जो हिस्सा है, पिछला हिस्सा जो, जो दिख नहीं रहा है हमें, वो भी तो एक ही होगा उसके नीचे, है ना, समझ गए होंगे। उस साइड में तो एक ही होगा, तो वो एक वो हो जाएगा। एक इसके बैक साइड में भी होगा जो बिल्कुल इसके पीछे की तरफ होगा, जैसे इसके ऊपर है यहाँ पर, वैसे इसके पीछे भी होगा, वैसे इसके पीछे भी होगा, वैसे इसके पीछे भी होगा, समझ गए क्या। तो टोटल देखिए तो तीन, एक, दो, तीन, तीन तो हमें नज़र आ रहे हैं साफ साफ। एक चार यहाँ इसके साइड में होगा, पाँच इसके साइड में होगा, छः इसकी साइड में होगा, सात इसकी साइड में होगा और आठ बिल्कुल पीछे होगा। बिल्कुल पीछे का मैं समझे क्या, देखिए मैं समझाता हूँ आपको। ये वाला है, ठीक है ना, ये वाला है CUBE. तो ये देखिए ये वाला हो गया एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नज़र आए आठ तो ये हो गए। और आपको क्या नज़र नहीं आया, ध्यान से देखिए आपको कौन से साइड नज़र नहीं आया, तो आपको पता लगेगा एक हिस्सा आपको बिल्कुल छुपा हुआ है। देखिए ये हिस्सा, अगर मैं इसको ऐसे देखता हूँ तो ये हिस्सा आपको नज़र नहीं आएगा। देखिए मेरे उंगली रखी हुई मैंने इस जगह पे, ये उंगली जो दो उंगली रखी हुई है यहाँ पे, तो ये हिस्सा आपको नज़र नहीं आ रहा है इसमें। तो ये हिस्सा जो आपको नहीं नज़र आ रहा है वो भी तो एक एक वाला है, दो कलर वाला है, समझ गए ना। तो टोटल आपके पास जो उसका सूत्र बनता है, फॉर्मूला बनता है, वो बनता है कितना, n minus two into twelve, यानी कि बारह ऐसे बनेंगे जिनमें आपके पास n minus two into twelve बारह कैसे बना, क्योंकि यहाँ पे मैंने बात की है तीन, देखिए एक दो तीन वाले की बात कर रहा था ना, तो एन की जगह तीन रख दीजिए, तीन माइनस दो एक, एक गुना बारह यानी कि बारह, ठीक है। तो यानी कि बारह ऐसे फलक होंगे, जो बारह ऐसे घन होंगे जिनके फलक कैसे होंगे, दो रंगीन फलक होंगे जिनके, ठीक है। तो ये आपका हो चुका है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बात करते हैं तीन रंगीन फलक वाले घनों की संख्या, बता सकते हैं आप आराम से। देखिए कोने वाले ये तीन तीन वाले थे, मैंने आपको पहले बताया था, कई बहुत टाइम लगाया मैंने इस चीज़ में समझाने में। एक दो तीन चार, ठीक है, आप सब ऊपर समझ लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, कोने वाले जो भी घन है, कोने वाले घन जो भी है, आठ घन है, आठ कोने हैं तो आठ ही घन होंगे, तो वो आठ कोने वाले जो घन हैं उन पे आपके पास तीन कलर वाले मिलेंगे, तीन रंगीन फलक वाले घन मिलते हैं, तो टोटल हो गए आठ। तो इसका सूत्र एक ही है, इसका सूत्र एक ही है, कितना, आठ, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका सूत्र बन चुका है, सीधा ही याद रखना, चाहे साइड चाहे कितनी भी हो वो आठ ही बनेगा, ठीक है, वो आठ ही बनेगा। तो ये आपके जो सूत्र हैं वो आपको याद रखने हैं इन क्वेश्चनों को सोल्व करने के लिए। तो स्टूडेंट्स आप चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक है आपका पासा। पासा का मतलब DICE. DICE का मतलब लूडो आपने सबने खेली जरूर होगी बचपन में, तो आप जरूर खेल, अभी खेल रहे होंगे कई बच्चे, ठीक है। तो लूडो जो होती है उसमें आप जो वो फेंकते हैं पासा, वो ऐसा ही होता है जैसा CUBE होती है आपकी नॉर्मली, तो वो CUBE जैसा ही होता है पासा। तो वो पासा जो होता है उसमें क्या होता है, आपने देखा होगा बिंदी सी बनी होती है, डॉट बने होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः तक के होते हैं, ठीक है। तो वो जो होता है उसको बोलते हैं पासा। पासा जो होता है स्टूडेंट्स वो इस टाइप का, इस तरह से मैंने उसकी आकृति बनाने की दिखाने की कोशिश की है, इस तरह से होती है आकृति उसकी, ठीक है। तीन हिस्से आपको दिख रहे हैं, तीन हिस्से इसके बैक साइड में छुपे हुए हैं, ठीक है। तो ये हो गए छः हिस्से वाला, क्योंकि घन ही होता है वो भी एक। तो यहाँ पे समझिए दो प्रकार के पासे होते हैं, एक होता है सामान्य पासा और एक होता है मानक पासा, ठीक है। फिर दोनों में फ़र्क क्या है, क्या है सामान्य पासा और क्या है मानक पासा। तो मानक पासा और सामान्य पासा में फ़र्क ये है स्टूडेंट्स कि इसमें जो होता है, इसमें आसपास के जो सटे हुए हैं, सटे हुए जो नंबर हैं, सटे हुए नंबर देख सकते हैं, दो से पाँच सटा हुआ है, तीन से पाँच सटा हुआ है, दो से तीन सटा हुआ है, तो सटे हुए नंबर हैं, इनका जोड़ जो होता है वो सात होता है, ठीक है। समझिए ज़रा, इनका जोड़ किसी ना किसी पेयर का जोड़ सात मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, किसी ना किसी का जोड़ जो है वो सात मिलता है। यानी कि इसकी डेफिनेशन समझे तो ये कह सकते हैं, इसकी जो विपरीत सतहों का योग सात नहीं होता है, जबकि निकटवर्ती सतहों के अंकों का योग सात होता है। देखिए कैसे, अब देखिए पाँच, यहाँ पे देखिए दो और पाँच का जोड़ा है, दो और पाँच निकटवर्ती सतह है, दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई सतह है, तो इनका जोड़ सात हो गया। पाँच और तीन आठ हो गया, तीन और दो पाँच हो गया, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं। तो ये आपको समझना है कि आसपास की जो जुड़ी हुई सतह हैं, जुड़ी हुई सतह हैं जो आपने नज़र आ रही हैं, उनका जोड़ किसी ना किसी का जोड़ सात बन जाए, किसी ना किसी का जोड़ सात बन जाए, उस पासे को हम सामान्य पासा बोलते हैं। समझ में आ गया? चाहे वो किसी का भी बने, चाहे इनका दोनों का बन जाए, चाहे इन दोनों का, चाहे इन दोनों का, किसी भी दो का जोड़ सात बन जाए, निकटवर्ती सतहों का जोड़ सात बन जाए, तो वो सामान्य पासा होता है, ठीक है। अब मानक पासा क्या है, इसका विपरीत हो गया, समझिए क्या, जिसमें निकटवर्ती सतहों का योग सात नहीं होता है, निकटवर्ती का सतह का जोड़ सात नहीं होता, अंकों का जोड़, लेकिन आमने सामने का जोड़ फिर ऑटोमेटिकली सात हो जाएगा। आमने सामने का जोड़ क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, ध्यान रखिएगा अपने आप ऑटोमेटिकली। तो देखिए जरा ध्यान से, यहाँ पे देखिए एक और पाँच, मानक पासा की बात कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, एक और पाँच है यहाँ पर, निकटवर्ती एक दोनों जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, तो आएगा छः।
अगला है पाँच और चार एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इनका आएगा नौ, और एक और चार भी आपस में जुड़े हुए हैं तो ये आएगा पाँच। तो आप देख सकते हैं किसी का भी जोड़ सात नहीं आया, तो किसी का भी जोड़ सात नहीं आया तो समझ लीजिए सात जोड़ तो आएगा ही आएगा। तो सात जोड़ आएगा, कब आएगा इसका मतलब, यानी कि निकटवर्ती का तो नहीं आया सात जोड़, तो इसका मतलब क्या हुआ, विपरीत वालों का सात आएगा। विपरीत वालों का सात का मतलब समझे कैसे, यानी कि जो पाँच के बिल्कुल सामने टक्कर में, ये देखिए इस साइड वाले पाँच है, देखिए मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, ये था, इधर अगर मान लीजिए पाँच लिखा हुआ है, पाँच बिंदी लगी हुई है, तो उसके बिल्कुल पीछे की तरफ ये वाला हिस्सा, देखिए ये वाला हिस्सा, जैसे यहाँ पे पाँच है, इसी से पाँच, पाँच बिंदी बनी हुई है, तो पिछले हिस्से पे क्या मिलेगा, कितना मिलेगा, पिछले हिस्से मिलेगा आपको कितना, दो, ठीक है, ध्यान रखिएगा यहाँ पे दो मिलेगा, ठीक है। ये ऊपर एक है, ऊपर एक है तो जो नीचे वाला हिस्सा है वहाँ पे मिलेगा छः, टोटल सात बनेगा ऑटोमेटिकली, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इस साइड अगर चार है तो उसके बिल्कुल सामने वाली जो साइड है पीछे जो हमें दिख नहीं रही है वहाँ पे मिलेगा तीन, समझे। तो इस तरह से हम विपरीत जो साइड है, विपरीत सतह जो होगी उस पर क्या संख्या लिखी हुई होगी, क्या संख्या होगी, वो हमें पूछा जाएगा। तो वो हमें डिपेंड करता है पासा किस प्रकार का है, ठीक है। तो पासा अगर सामान्य प्रकार का है तो अलग तरीका चलता है, और पासा अगर मानक पासे प्रकार का है तो अलग तरीका चलता है। मानक पासा पे करना ज़्यादा आसान होता है देखा जाए तो, कैसे, क्योंकि सिंपल देखना है कि आपको ये देखना है कि जो निकटवर्ती जो भी सतह हैं उनका जोड़ क्या सात है, अगर सात नहीं है तो मानक पासा है। अगर निकटवर्ती तीनों का जोड़ बना के देख लीजिए, तीन ही होती है, तीन ही दिखती है, तीन दिखती नहीं है हमें, तो आप देख सकते हैं इनका से किसी का भी जोड़ सात नहीं है तो समझ लीजिए ऑटोमेटिकली कि सामने वाली जो संख्या वही होगी जो सात को घटाने से आएगी। जैसे यहाँ पे एक है तो छः में, सात में से एक घटाया तो छः आया ना, तो पीछे अगले आखिर वाली जो नीचे वाले जो साइड है उस पर छः मिलेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पे पाँच है, इस साइड पाँच है मान लीजिए, और ये वाला केस है मानक पासा है, तो पाँच और सात का अंतर कितने का है, दो का अंतर है, तो सामने उसके दो मिलेगा। तो यहाँ पर चार है, चार के सामने कितना मिलेगा, तीन मिलेगा, क्योंकि वही बात सात का जोड़ा बनता है, ठीक है। तो ये मानक पासा होता है और ये सामान्य पासा होता है। तो अगला जो टाइप आता है वो आता है क्वेश्चन कैसे होते हैं, इस टाइप से पासे से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। देखिए आपके सामने पहला प्रकार, यदि सतह पर अंक समान हो तो समान सतहों के अंक विपरीत होते हैं। लाइन तो आपने पढ़ ली, अब समझाता हूँ मतलब क्या है। देखिए यदि सतह पर अंक समान हो, देखिए ये देखिए यहाँ पर अंक क्या है दो, और यहाँ पर भी अंक दो है, ठीक है, एक ही सतह है, देखिए दोनों की ऊपरी सतह पर दो अंक है, तो समान कैसा हुआ, अंक कैसा हुआ, समान। यदि सतह पर अंक समान हो, सतह समझ गए ना, ये ऊपर वाली जो सतह होती है वो अंक समान है, ठीक है, तो क्या होता है, समान सतहों के अंक विपरीत होते हैं। समझे बात को? तो समान सतहों के अंक विपरीत होते हैं मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे टू, टू यहाँ आ गया तो टू यहाँ है, ठीक है, दो तो यहीं पे हो गया। अब बात करें छः, अब हमें पूछा जाए छः के विपरीत क्या होगा, छः के सामने वाली जो ये सामने वाली साइड है जो हमें दिख नहीं रही है, देखिए छः इस साइड है तो उसके अपोजिट वाली साइड है, वहाँ पे क्या होगा, तो छः के सामने मिलेगा तीन, ठीक है, छः के सामने तीन, यानी कि वही हुआ, समान सतहों के अंक विपरीत होते हैं, यानी कि इस सतह का इसके साथ जोड़ा मिलेगा, यानी कि तीन जो है यहाँ पर तो वो जो सॉरी छः है यहाँ पर तो वो तीन के सामने मिलेगा, यानी कि सामने वाली सतह पर तीन मिलेगा, पिछले वाली जो हमें दिख नहीं रही है। ऐसे ही देखिए यहाँ पर चार है और यहाँ पर पाँच है, तो आपसे पूछा जाए चार के विपरीत कौन सा अंक हुआ, तो आप कहोगे चार के विपरीत हुआ पाँच। ठीक है, चार के विपरीत क्या होगा, पाँच, यानी कि इसके विपरीत जो है इस साइड में जो हमें दिख नहीं रही है, जो हिस्सा पिछला हिस्सा जो दिख नहीं रहा है वहाँ पर पाँच मिलेगा। अब देखिए एक रहता है, आप समझ गए होंगे एक रहता है, एक कहाँ मिला, नीचे एक ही जगह बचती है नीचे वाली, तो आप समझ गए होंगे गिनती गिन चुके हैं पूरे छः पूरी होगी ना गिनती, तो एक नीचे दो ऊपर, तीन इस साइड में, पिछली जो हमें दिख नहीं रही है, छः इस साइड, चार इस साइड, पाँच इस साइड, तो पाँच छः तक की गिनती पूरी हो चुकी है। तो इस तरह से आपसे अगर पूछा जाए दो के विपरीत क्या अंक आएगा, तो आप कहेंगे दो के विपरीत एक अंक आएगा। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए छः के विपरीत कौन सा अंक आएगा, तो छः के विपरीत आप कहेंगे तीन अंक आएगा। कैसे पता चला? यहाँ से देख के कि अगर सतहों पर अंक समान है, ऊपर वाली सतह पर अंक समान है देखिए, तो आपकी जो इस सतह पर पहले वाली सतह इस साइड वाली, तो इस साइड वाली पहले वाली सतह एक दूसरे के अपोजिट मिलेगी। मतलब कहने का, इसको हम DICE पे अगर देखें, आपको ये लग रहा होगा ये कैसे हो सकता है, एक ही DICE थोड़ी अलग अलग हो गई ये तो। अरे भैया ये देखिए ऊपर दो है, अगर ऊपर दो लिखा हुआ है तो आपको ये फ़ोटो इसकी दे दी, मान लीजिए इस साइड से, मान लीजिए जैसे यहाँ पे आपके पास यहाँ पे लिख दिया चार और यहाँ पे लिख दिया छः, ऊपर लिख दिया दो। अब मैं इसको ऐसे घुमा दूँ, इस तरह से, इस तरह से घुमा दूँ, तो अभी तो ऊपर दो ही है, समझे ना, ऊपर अभी तो दो ही है, दो वाली साइड तो वही है। अब यहाँ पर तीन मिलेगा, यहाँ पर पाँच मिलेगा, समझे बात को। तो यहाँ पे तीन है, यहाँ पर पाँच है, और इसी तरह से अगर इन दोनों को मैं छुपा दूँ तो आपको जो नज़र आ रही है सतह, तो यहाँ पर छः मिलेगा, यहाँ पर चार मिलेगा, यहाँ पर दो मिलेगा। समझे? उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा मैं जो कहना चाह रहा हूँ। तो ये है आपको इसको करने का तरीका। तो छः के विपरीत जो है वो तीन है, चार के विपरीत पाँच है, और दो के विपरीत इस पासे में एक मिलेगा। ठीक है, इस तरह से सवाल इसके हल किए जाते हैं। आप इस क्वेश्चन को एक और तरीके से भी समझ सकते हैं। ठीक है, एक और तरीके से भी समझ सकते हैं। अगर इस CUBE को, इस घन को, इस DICE को अगर हम खोल दें, खोलने का मतलब अगर हम खोल दें तो कुछ ऐसी नज़र आएगी। ठीक है, छः साइड जो होती हैं, छः साइड को अगर खोल दिया जाए, ठीक है, अगर उतार दिया जाए इनको खोल के, इनको ऐसे खोल दिया जाए कागज़ को, कागज़ से मान लीजिए बनाई हुई है आपने एक CUBE, तो आपकी जो आकृति है वो ऐसी नज़र आएगी। ठीक है, तो इस आकृति पे, इस आकृति में देखें तो कैसे भरा जाता है, इस आकृति के अंक कैसे भरे हैं मैंने इनको देख के, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो आपको क्या करना है, इसकी जो रोटेशन है वो आपको ऐसी रखनी है, घड़ी वाली, घड़ी की दिशा में लिखना है। कैसे, मैं क्या बोल रहा हूँ आप समझने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले आपको कैसे करना है, पहले पे आइए, दो है ना, दो ही यहाँ पे है। पहले समान अंक को पकड़ लीजिए, चाहे वो कहीं पर भी हो। मैं जो तरीका सिखा रहा हूँ ये समान इस सतह पर समान अंक होने पर भी चलेगा और समान सतह पर विपरीत अंक होने पर भी चलेगा, दोनों पे ही चलेगा। ठीक है, तो इसलिए करवा रहा हूँ, समझ लीजिए ध्यान से।
तो सबसे पहले देखिए समान अंक, देखिए दो है यहाँ पर, दो यहाँ पर है, तो दो मैंने यहाँ बीच में लिख लिया, बिल्कुल बीच में सेंटर पे दो लिख दिया है, ठीक है। अब आप देखिए समझिए ध्यान से, अब इस पे आते हैं, इसकी रोटेशन कैसे घुमानी है, घड़ी की दिशा में। देखिए घड़ी की दिशा अगर घूमती है तो आप कैसे घुमाओगे, ऐसे तो घुमाओगे, तो दो के बाद क्या आएगा, चार आएगा, चार के बाद क्या आएगा, छः, ठीक है। तो वही रोटेशन यहाँ घुमानी है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं दो के बाद आप इधर घुमाया आपने चार आ गया, और इधर घुमाया तो छः आ गया, ठीक है, वही दिशा हो गई। अब बात करते हैं इसकी, इस पर आ जाइए, ठीक है, लिख दिया इस साइड चार, इस साइड छः लिख दिया। अब आ जाइए यहाँ पर, इसकी भी रोटेशन ऐसे घुमानी है, दो के बाद पाँच आएगा, पाँच के बाद तीन आएगा, ठीक है। दो के बाद पाँच आएगा, पाँच के बाद तीन आएगा। अब दो के बाद पाँच इधर आ सकता था, लेकिन यहाँ पर तो हमने पहले चार लिख दिया, तो हम क्या करेंगे, इसकी रोटेशन हम इसको इधर घुमा देंगे। घुमाया तो वही है, दिशा वही है, दिशा वही है, घड़ी वाली दिशा, दो पाँच तीन, ठीक है, समझ गए क्या। तो दो के ऊपर पाँच आ जाएगा और साइड में तीन आ जाएगा, ठीक है। अगर इसको वापस जोड़ दिया जाए, पैक किया जाए, तो आप देखेंगे जो छः है, छः के सामने मिलेगा तीन। ये होती है आमने सामने की दिशा, जो मैंने आपको CUBE में दिखाया था। अगर इसको CUBE को खोल दिया जाए तो ये हिस्सा देखिए और ये हिस्सा देखिए आमने सामने है, तो इसको मैं इसको इधर ऊपर ढक्कन की तरह खोल दूँ, इसको मान लीजिए, मान लीजिए इधर ढक्कन है और ढक्कन को मैं ऊपर की तरफ खोल दूँ, इसको इसको ऊपर की तरफ कर दूँ और उसको भी ऊपर की तरफ कर दूँ, तो आप समझ गए होंगे ये छः बन गया और इस साइड खुलेगा ये हिस्सा तो तीन उस साइड बनेगा, तो आमने सामने के हो गए ना, समझ गए होंगे। तो आमने सामने की इस तरह से देखे जाते हैं। तो छः के सामने क्या आया, तीन, यहाँ से भी छः के सामने क्या आया था, तीन आया था, समझ गए। अब आते हैं बात यहाँ पे, देखिए पाँच है, पाँच के सामने क्या आया, चार, वही बात सेम, एक उस साइड घुमा हुआ था, एक इस साइड चार नीचे की तरफ घुमा हुआ था, वही बात समझ लीजिए, दो ऊपर था, चार इस साइड घुमा हुआ है, पाँच उस साइड घुमा हुआ है, तो चार और पाँच आमने सामने हो गए ना, तो चार और पाँच एक दूसरे के आमने सामने होंगे, और जो बच गया अंक, एक ही अंक बचता है वो है एक, तो नीचे वाले में वो भर देंगे। तो जब इसको फोल्ड करेंगे हम, को इसको हम जब पासा बनाने की कोशिश करेंगे तो जो दो है बिल्कुल किसके सामने आ जाएगा, दो के सामने आ जाएगा एक, ठीक है। जो दो है उसके सामने क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, एक छोड़ के एक के सामने आता है, सीधी सी बात ही है, समझने की कोशिश करें तो। तो एक बॉक्स छोड़ के अगला जो नंबर लिखा जाता है वो उसके सामने वाला अंक होता है। तो दो के सामने एक है, देख सकते हैं, इससे भी वही आया था, इससे भी वही आया है, ठीक है। तो ये है आपको करने का तरीका, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा आप, अगर आपको प्रैक्टिस अच्छे से करना चाह रहे हो, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन आ जाते हैं DICE से रिलेटेड, DICE और पासे से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं, ध्यान रखिएगा जो आपका घन घनाभ और पासे से, ठीक है। तो आप इसके लिए प्रैक्टिस क्या करनी है, सबसे पहले आप ऐसे बनाइए, प्लस का साइन सबको बनाना आता है, लेकिन नीचे वाले हिस्से के डबल हिस्से कर दीजिएगा। क्यों करेंगे, क्योंकि देखिए छः सतह होती हैं, याद कीजिए मैंने बताई थी DICE के अंदर, इसके अंदर छः सतह होती हैं, छः सतह थी ना, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच तो हो गई, छठी सतह यहाँ पर लेके आनी पड़ेगी, ठीक है, तो ये छः सतहें ऐसे बनाती है, प्रैक्टिस कर लीजिएगा इसकी। तो ये है हमारा पहला प्रकार। फ्रेंड्स, अगला प्रकार आता है, क्या है, यदि समान सतहों पर दो भिन्न अंक हों। पिछला जो टाइप था वो क्या था, समान सतहों पर समान अंक हो। ठीक है, समान सतहों पर दो भिन्न अंक हों तो क्या करते हैं, समान अंकों से शुरू करके, समान अंक से शुरू करना, तो समान अंक ढूंढ लीजिए, कोई भी समान अंक एक भी, कोई भी एक, और दक्षिणावृत लिखिए उसको। दक्षिणा जो अभी बताया था क्लॉकवाइज, ठीक है, तो उस तरह से हम कर सकते हैं। देखिए कैसे, दो तरीके हैं इसको करने के भी, मैं आपको बताता हूँ कैसे। एक तो सिंपल तरीका समझिए, देखिए दो है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर छः है, तो रोटेशन आपको नज़र आ गई होगी, दो चार छः, तो यहाँ पर लिखा जाएगा दो चार छः। ठीक है, दूसरे DICE पे देखिए, अब मैंने क्या कहा, समान अंक को पकड़ लीजिए, जो समान अंक है वहाँ से शुरू करना है। समान अंक देखिए इन दोनों में से कौन सा समान अंक था, दो, दो इसमें भी है, दो इसमें भी है, बाकी अलग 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 अंक है। तो दो से अगर हम घुमाते हैं घड़ी की दिशा में तो उसको देखो कैसे घूमेगा, दो से पाँच पे जाएंगे, पाँच से तीन पे जाएंगे, तो दो से गए किस पे, पाँच पे, और पाँच से गए किस पे, तीन पे। समझे? बस आपका क्वेश्चन सॉल्व है। कैसे सॉल्व है, जो देखिए यहाँ पर चार है, चार के नीचे क्या आया, पाँच आया, तो यानी कि चार के विपरीत जो होगा वो होगा पाँच। क्लियर? छः के विपरीत क्या मिला, तीन, तो छः के जो विपरीत होगा वो मिला तीन। ऑटोमेटिकली अब दो के नीचे दो है, वैसे तो आपको दो नज़र आ रहा है, बट यहाँ से देखो अपोजिट की बात करें, कॉमन सेंस लगाएं तो दो के सामने दो तो मिलने से रहा, दो के सामने एक बचा हुआ अंक होगा, तो दो के सामने क्या लगेगा, एक मिलेगा, तो दो के विपरीत क्या मिलेगा, एक। तो जो प्रश्न पूछा जाएगा वो आपसे इनमें से किसी एक में पूछा जाएगा कि चार के विपरीत क्या है वो बताइए, या फिर छः के विपरीत क्या है वो बताइए, या फिर दो के विपरीत क्या है वो बताइए। तो इस तरह से पूछा जाता है। तो पहला जो प्रकार है, उम्मीद करता हूँ जो पहला जो टाइप इसको करने का तरीका है, पहला जो मेथड है वो आपको समझ में आ गया होगा। क्या करना है फिर से बता देता हूँ। जो समान अंक है दोनों में, देखिए भिन्न भिन्न समान सतहों पर दो भिन्न अंक है, देखिए दो यहाँ पर है, तीन यहाँ पर है, अलग अलग भिन्न भिन्न अंक थे दोनों। तो हमें क्या करना है, समान अंक से शुरू करना है। समान अंक ढूंढ लीजिए, दोनों में से कोई ना कोई एक समान अंक जरूर मिलेगा। तो उसको आपको क्या करना है, दक्षिणावृत्त लिखना है। दक्षिणावृत्त समझते हो ना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो क्लॉकवाइज में देखिए तो दो छः चार, दो चार छः इस तरह से लिखा जाए, क्लॉक ऐसे चलती है घड़ी। ऐसे ही यहाँ से दो से चलें तो दो से पाँच आएगा, फिर तीन आएगा। घड़ी की बना लीजिए, समझ लीजिए घड़ी है बीच में, तो घड़ी की ये बीच वाला बिंदु है समझ लीजिए, तो इस तरह आप समझ जाएंगे आराम से, ठीक है ना। तो दो के बाद चार आएगा, चार के बाद छः आएगा, इसमें दो के बाद पाँच आएगा, पाँच के बाद तीन आएगा। तो लिख लीजिए, और जो सामने जो उसके नंबर पड़ रहा है वो उसके सामने का विपरीत अंक होगा, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरा मेथड क्या है। तो स्टूडेंट्स दूसरा जो मेथड है वो वही है जो अभी बताया था मैंने, <clears throat> ऑलराउंडर है वो, वो आप आराम से कर सकते हैं। देखिए कैसे। <clears throat> तो दूसरा जो मेथड उसको करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले वही शेप बनानी जो आपको पहले हमने बनाई थी। अब क्या करना है, जो समान अंक है, समान अंक आपने देख लिया पहले दो है, तो बीच में भर लीजिए इसके दो, <clears throat> ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज, सॉरी क्लॉकवाइज घुमाना है घड़ी की दिशा में। घड़ी की दिशा में घुमाएंगे, पहले से क्या आया था दो चार छः, तो दो से आया चार, चार के बाद आया छः, बन गया ना। देखिए घुमाने की दिशा ये रखी है मैंने, हो गया ना दो चार छः। अब दूसरा जो घुमाना है दो पाँच तीन, दो पाँच तीन किस साइड घुमाना है, क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज घुमाए तो देखिए तो दो पाँच तीन, समझ गए ना। देखिए दो से इधर पाँच आएगा, पाँच से इधर तीन आएगा, ये बीच का बिंदु मान लीजिए घड़ी का, ठीक है, दो पाँच तीन। अब आप देख सकते हैं मैंने बताया था पहले छः के अपोजिट क्या हुआ तीन, ये देखिए छः के अपोजिट तीन आया था, पाँच के अपोजिट क्या आया चार, पाँच के अपोजिट चार था, चार के अपोजिट पाँच था, एक ही बात है। और दो के अपोजिट ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, एक बचा हुआ है, तो दो के सामने क्या आ गया एक, ठीक है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं इस क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इसी से आते हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को लास्ट में करवाया है। तो स्टूडेंट्स इसका लास्ट टॉपिक समझिए क्या है। अगर आपके पास जो पासे वाला क्वेश्चन है, पासे वाले क्वेश्चन में अब तक हमने देखा समान अंक दोनों में था, ठीक है, दो टाइप के हमने क्वेश्चन किए दोनों में समान अंक दोनों में आया था, लेकिन ऐसा अगर हो जाए कि समान अंक हो ही ना तो क्या करें, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली वो मानक पासे की तरफ हमारा ध्यान ले जाएगा। मानक पासा, मानक पासा याद कीजिए, आमने सामने के अंकों का योग क्या होगा, सात होगा, ठीक है। शुरू करें, देखिए आपके सामने यहाँ पर दो आकृतियाँ आपके नज़र आ रही होंगी। इन दोनों आकृतियों के हिसाब से आपको पूछा है कि छः के सामने क्या आएगा या तीन के सामने क्या आएगा, ये पूछा जाएगा मान लीजिए, तो आपसे कैसे करेंगे। तो देखिए इस ध्यान से देखिए, इसमें कोई भी अंक समान नहीं है, इसमें से देखिए सब अलग अलग है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः के छः अंक हैं, लेकिन कोई भी अंक समान नहीं है दोनों में से। फिर क्या करें, फिर हमें इस एक ही बात ध्यान रखनी है, छः है, छः है और छः में एक जोड़ दिया तो कितना आएगा, सात आएगा ना, छः में एक जोड़ दिया सात आया, तो कंडीशन पूरी हो गई ना, समझ गए। चार और तीन, चार और तीन ये भी सात आएगा, पाँच और दो ये भी सात ही आएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। तो क्या मतलब निकला, यानी कि छः के विपरीत एक मिलेगा, छः के सामने वाली साइड में एक मिलेगा, चार के सामने तीन मिलेगा, पाँच के सामने दो मिलेगा सामने वाली साइड पे, ठीक है। आपसे यही पूछा जाता है कि विपरीत, जिसके किसी भी अंक के विपरीत कौन सा अंक होगा, तो आप इस तरह से बता सकते हैं। मैं फिर से बता रहा हूँ, ये मानक पासे वाला ही केस है। तो मानक पासे में आपको क्या करना है मैं पहले बता चुका हूँ वैसे कि सात अंकों का हिसाब रखना है, सात टोटल जोड़ सात होना चाहिए, तो क्या लिखा जाए कि सात हो जाए तो वो आपको समझना है। तो यही है इसका क्वेश्चन करने का तरीका। तो शुरू करते हैं क्वेश्चंस कैसे करने। देखिए सबसे पहले स्टेटमेंट समझिए, आपको उदाहरण दिए गए हैं एक से पाँच के लिए, कुछ एक निर्देश, एक कॉमन सा निर्देश है। एक चार सेंटीमीटर के घन की सभी सतहों को लाल रंग से रंग दिया गया है। इसमें एक सेंटीमीटर के छोटे से समान घनों में परिवर्तित करने के लिए काट दिया गया है। ऐसे कितने घन हैं जिनकी किसी भी सतह पर रंग नहीं है?
पहला पॉइंट ये था, ठीक है। तो आपको याद होगा सूत्र बताया था, सूत्र क्या था वो आपको समझना है। जिसके एक सतह जो है, एक भी सतह है रंग, रंगहीन नहीं है, यानी कि रंगहीन कहना है, मतलब रंगहीन कितने होंगे। तो मैंने आपको शायद करवा भी दिया था, बातों बातों में वर्बली बोल दिया था, कर, बोर्ड पे नहीं करवाया था, बस वर्बली बोल दिया था, आप रिवाइंड करके देख लीजिएगा, मिल जाएगा आपको। वो मैंने बोला, वो मेरी लाइन। तो मैंने कहा था एन अगर चार है तो चार माइनस दो और पावर में तीन करना है, तो चार में से दो गया दो, दो की पावर तीन हो गया आठ। तो आठ जो हैं ऐसे बीच में होंगे जो छुपे हुए हैं, जो रंगहीन है। मैं बताया था, याद कीजिए, जिस जगह पे जो रंगहीन कौन सा होगा, बिल्कुल ही रंगहीन है, मतलब किसी भी साइड कलर नहीं है, वो वो होंगे जो हमें बिल्कुल भी नज़र ना रहे, बिल्कुल सेंटर में जो है। तो सेंटर में कितने घन हैं ऐसे, आठ घन आएंगे, तो इसका उत्तर आएगा आठ। अगला क्वेश्चन चलते हैं, ऐसे कितने घन हैं जिसकी तीन सतहें रंगी रंगी हुई हैं, तीन सत, रंगीन सतह वाला मैंने बताया था, चाहे साइड चाहे कितनी भी हो, तीन रंगीन सतहों वाले टोटल आठ ही होते हैं। चाहे आप चार सेंटीमीटर लेके चलो, चाहे पाँच लेके चलो, चाहे तीन लेके चलो, कितने भी ले लो आप, लेकिन तीन रंगीन सतहों वाले या तीन रंगहीन सतहों वाले, तीन सतह रंगीन है तो ऑटोमेटिकली तीन रंगीन भी हो गई, ठीक है। तो वो कितने होंगे, हमेशा आठ ही होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ऐसे कितने घन हैं जिसके केवल एक सतह रंगीन है? एक सतह रंगीन वाला याद याद कीजिए क्या सूत्र था, वो सूत्र था आपका छः गुना में एन माइनस दो की पावर दो, छः गुना में एन माइनस दो की पावर दो, तो यानी कि छः गुना में एन की जगह चार है तो चार माइनस दो दो, दो की पावर दो चार, चार छिका चौबीस, तो इसका उत्तर जो आएगा वो आएगा चौबीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ऐसे कितने घनों की संख्या कितनी है जिसकी केवल दो सतह रंगीन है? दो सतह रंगीन वाला, दो सतह रंगीन वाला सूत्र था बारह गुना में एन माइनस दो, तो एन की जगह चार है यहाँ पर, तो चार माइनस दो दो, बारह दूनी चौबीस, तो इसका उत्तर भी चौबीस ही आएगा। सूत्र देखना बस, मैंने आपको स्टार्टिंग बताए थे, वो सूत्र देखते जाइए, आपका क्वेश्चन होते जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको कुल कितने घन प्राप्त होंगे, तो सिंपल सी बात है, तो जो उसकी साइड दी गई है, जैसे मैंने तीन की बात की थी, जैसे मेरे पास जो मैंने आपको दिखाया था घन CUBE दिखाया था, उसमें देखा होगा तीन तीस नौ तीस सत्ताईस हो गए थे ना, तो तीन गुना तीन गुना तीन, सिंपल, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, टोटल कितने घन बनते हैं उसकी गुणा कर, तीन बार गुणा कर दीजिए। तो यहाँ पे जो साइड है वो चार सेंटीमीटर की थी, तो चार गुना चार गुना चार यानी कि चार की पावर तीन, चार की पावर तीन मतलब चौंसठ आएंगे, तो उसमें टोटल जो घन बनेंगे वो चौंसठ घन बनेंगे छोटे छोटे, ठीक है। आगे चलते हैं, अब आपके सामने क्वेश्चन जो है वो आपका इस अभी जो करवाए हैं पासे वाला उससे रिलेटेड है। नीचे के पासे को दर्शाया गया है, उस पासे को देखकर बताइए कि छः के विपरीत सतह पर कौन सा अंक होगा, छः के विपरीत सतह पर कौन सा अंक होगा। अब देखिए एक मानक पासा दिया गया है, मानक पासा कैसे पता लगा मुझे भाई? मानक पासा के लिए क्या कहा था? मानक पासा वो होता है जहाँ पर दो निकटवर्ती जो सतहों के अंकों का योग सात नहीं होता। तो देखिए आपके सामने जो अंक दिए गए हैं दो, छः और चार है, तो दो और छः मिलाया तो आठ हो गया, चार और दो छः हो गया, छः और चार दस हो गया। तो आप देखिए जोड़ करें तो जोड़ आपका सात कहीं नहीं बना, यानी कि दो और छः एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, देख सकते हैं आपकी फिगर में, तो आठ आएगा, ठीक है। छः और चार एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, दस आएगा, ठीक है। बच गया दो और चार, दो और चार जोड़ा तो छः आया। तो यानी कि ये कैसा पासा है, मानक पासा है। पता लग गया ना, अगर किसी भी अंक निकटवर्ती सतहों के अंकों का योग सात नहीं है तो वो मानक पासा है होता है, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या गया है, छः के विपरीत कौन सा आएगा, तो समझिए छः के विपरीत क्या आएगा, सात में से घटा दीजिए अंतर, मैंने याद करूँ मैंने बताया था छः के विपरीत आएगा एक, ठीक है। छः के विपरीत क्या आएगा एक, अगर पूछे दो के विपरीत क्या आएगा तो कहोगे पाँच, तीन के विपरीत क्या आएगा चार, हो गया, ठीक है। तो आपसे पूछा ये गया था, तो ये सिर्फ सवाल ये है, मैंने एक्स्ट्रा करवा दी दो क्वेश्चन आपको, तो इसमें वैसे ये पूछा सिर्फ ये गया था। तो छः के विपरीत, छः के सामने वाली साइड पे, यानी कि अगर मैं बात करूँ इस घन की, तो देखिए यहाँ पर अगर छः लिखा हुआ है तो इस साइड क्या होगा, एक मिलेगा मानक पासे की वजह से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, एक पासे की दो अवस्थियाँ अवस्थितियाँ दर्शाई गई हैं, तो आपको बताना है कि नीचे अगर चार है तो ऊपर कौन सा अंक होगा, मतलब चार के विपरीत कौन सा अंक होगा, सीधी सी बात यह है। तो चार के विपरीत कौन सा अंक होगा ये आपसे पूछा गया है। तो करते हैं शुरू, देखिए कैसे। ये आकृति आपके सामने बोर्ड पे आपने देख भी ली होगी स्क्रीन पर। तो पाँच है यहाँ पर, पाँच समान अंक है वैसे तो, लेकिन यहाँ पे एक गड़बड़ है। गड़बड़ क्या है, देखिए दो यहाँ पर भी है, दो यहाँ पर भी है, ठीक है, कन्फ्यूजन वाला केस है, तो मैं इसी से ही करूँगा क्योंकि इससे करना ज़्यादा आसान रहेगा, ठीक है। देखिए कैसे, यहाँ पर पाँच है तो पाँच कोई भी समान अंक किसी एक को उठा लीजिए, ठीक है, पाँच को उठाइए, दो को उठाइए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम आएगा। पाँच को उठा लिया, पाँच को बीच में भर दिया। अब क्या कहा था, क्लॉकवाइज, ठीक है, तो दो, पाँच के बाद चार आएगा, चार के बाद दो आएगा, दो के बाद फिर से पाँच आएगा, तो पाँच नीचे चार कर देते हैं, इधर दो कर देते हैं, तो देखिए डायरेक्शन ये बन चुकी है, ठीक है ना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन बन चुकी है, घुमावदार ऐसे बनी है। दूसरी जो, दूसरी जो है पाँच के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, ठीक है, पाँच के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन। अब देखिए पाँच के बाद दो आया हुआ है, पाँच और दो तो आया हुआ है, तो तीन कहाँ आया, तीन यहाँ आया, ठीक है। कैसे, देखिए मैं इसके ये तो नीचे के लिए था, अब रोटेशन ऐसे है, पाँच के बाद दो आया है तो दो के बाद तीन आया है। देखिए घुमाओ, घुमाना तो आपको ऐसे ही था ना क्लॉकवाइज में, तो इसकी जो रोटेशन है वो ऐसे चलेगी, पाँच दो तीन, ठीक है। आपसे पूछा गया है चार के अपोजिट क्या है, मैंने बताया था एक छोड़ के एक होता है विपरीत वाला, तो यहाँ पे तीन है और यहाँ पे चार है, तो एक छोड़ के एक क्या हुआ, समझ गए, तो एक छोड़ के एक यानी कि तीन के बाद क्या, तीन के सामने क्या आएगा, चार आएगा, चार के सामने तीन आएगा, तो यानी कि चार के विपरीत जो अंक है वो आएगा तीन। ये है इसका आंसर। स्टूडेंट्स इसी के साथ आज का वीडियो यहीं एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो आज हमारा MAT का पोर्शन कंप्लीट होता है। आगे आने वाले वीडियोस में मैं आपको करवाऊंगा कुछ शॉर्ट ट्रिक्स मैथमेटिक्स से रिलेटेड, ताकि आपको मैथ्स के क्वेश्चन भी कुछ अटैम्प्ट कर पाओ। वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व करने में, कि आपको जो क्वेश्चन आपका फाइव मिनट्स में होता है वो आपको विद इन वन मिनट से भी पहले हो जाए। तो इस तरह से मैं ट्रिक्स लेके आऊँगा और आप बने रहिएगा इस चैनल के साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching this class.